नमस्कार, मैं हूं dev jangid और आज हम पढ़ेंगे सुनीति नामजोशी की लिखी हुई दो फेबल्स को, जिसमें से पहला अभी वाले में करेंगे the guitar player. और इसको लिया है सुनीति नामजोशी की एक फेमिनिस्ट फेबल्स नाम से बुक है, जिसको 1981 में उन्होंने लिखा था। फेमिनिस्ट का मतलब होता है जो फीमेल से बात करती है, फीमेल से संबंधित, और फेबल का मतलब होता है वो कहानियाँ जो फिक्शन पर डिपेंड हो और सच दिखाती हो सोसाइटी का या फिर किसी वर्ग विशेष का, उसको बोलते हैं फेबल। फेमिनिस्ट फेबल्स 1981 में इन्होंने लिखी थी, उससे ये लिखी है। वो फर्स्ट वाला अभी करेंगे, उसके बाद svayamvara नेक्स्ट है जो नेक्स्ट वाले वीडियो में करेंगे। तो चलिए सबसे पहले स्टार्ट कर देते हैं इसको आगे। The guitar player. A girl played on her guitar and it so happened that someone passing by listened and fell in love with her. एक छोटी सी बात इसके पहले मैं आपको बताऊं तो ये वाली जो कहानी है, इसमें जो फिक्शन है वो ये दिखाना चाह रहा है कि जो ये यहाँ पे एक Guitar Player की कहानी है, एक गर्ल है जो गिटार प्ले करती है, बजाती है, तो उसके लिए या फिर किसी भी कलाकार के लिए वो इम्पोर्टेंट होता है कि वो कोई भी उससे जो प्रेम करे, उससे प्यार करे, वो उसके साथ साथ उसके कला से भी प्रेम करे, क्योंकि जो कलाकार है उसके लिए सबसे पहला प्रेम उसका खुद का जो कला है, जो उसको ब-, जो कुछ गाना बजाना और इंस्ट्रूमेंट जो भी बजाते हैं वो उसका पहला प्रेम होता है। तो कुछ ऐसी चीज़ इसके अंदर दिखाई गई है कि ये लड़की है, इसके लिए पहला प्रेम है इसका म्यूज़िक, क्योंकि ये म्यूजिशियन है। वो बाकी जो लड़के आते हैं वो इस लड़की को प्रेम करना चाहते हैं, न कि इसके म्यूज़िक को। तो यहाँ पे है a girl played on her guitar, एक गर्ल है, लड़की है, वो अपना गिटार बजा रही थी। एंड it so happened, और ऐसा हुआ, that someone passing by listened, कि ऐसा हुआ कि कोई समवन पासिंग बाय, कोई पासिंग बाय गुजर रहा था, लिसन इसको सुना, and fell in love with her, और उसके, उसके प्यार में पड़ गया, यानी उससे प्यार हो गया। It, it is my music you love, enquire the girl, और मी। एनक्वायर का मतलब होता है पूछताछ करना या पूछना, जानकारी लेना। तो उस गर्ल ने पूछा, ये मेरा म्यूज़िक है जिसे तुम प्रेम करते हो या फिर मुझे या मेरे से प्रेम करते हो।
The music continued, music लगातार बजता रहा। Water from a fountain rose into the air and fell away. इसमें दिखाया गया है कि वो कहीं फाउंटेन के पास बैठी थी, तो फाउंटेन में जो फाउंटेन मतलब होता है फवारा, जो आर्टिफिशियली फवारा लगाते हैं जिसमें पानी ऊपर जाता है फिर नीचे गिरता है। तो ये चीज़ दिखाया गया है, water from fountain rose into air, जो फाउंटेन से जो पानी है वो रोज मतलब होता है उठना, राइज का सेकंड फॉर्म, ऊपर उठा हवा में और नीचे गिर गया। The listener thought hard, listener सुनने वाले ने थॉट हार्ड गहन गहराई से सोचा, एंड फाइनली सेड और आखिरकार कहा, I don't know, मुझे नहीं पता। What is right answer, सही जवाब क्या है? सेंट टेल you, Saint का मतलब यहाँ पे आप देखेंगे ये सेंट लिखा हुआ है, इसका मतलब है शैल नॉट। ये सेंट जो है ये शैल नॉट का छोटा आ, दूसरा फॉर्म है, इसको शॉर्ट में लिखा हुआ है। सेंट का मतलब मैं नहीं बताऊंगी। रिप्लाइड द गर्ल, लड़की ने कहा। But but that's not it, लेकिन ये that's not it, लेकिन जो तुम कह रहे हो वैसा तो नहीं है। That's not it मतलब ये ऐसा तो नहीं है जैसा तुम कह रहे हो। And she went on playing, और वो बजाती रही क्या, अपना guitar. Soon another passer by happened to see her and also fell in love. Soon थोड़ी देर बाद, जल्द ही, अनदर पासर बाय दूसरा वहाँ से गुजरने वाला, हैपन टू सी हर उसने उसको देखा, लड़की को देखा, एंड फेल इन लव और उसके प्यार में पड़ गया, यानी कि उसको प्यार हो गया। It is me you love enquired the girl or my guitar. ये मैं हूँ जिसे तुम प्रेम करते हो या मेरी गिटार, लड़की ने पूछा। एनक्वायर द गर्ल मतलब लड़की ने पूछा। The second passer by stared at the guitar, दूसरा जो गुजरने वाला था वहाँ से, सेकंड पासर बाय, ये पासर बाय का मतलब वहाँ से गुजरने वाला, एक ही वर्ड है। स्टेयर्ड मतलब घूर के देखा, एट द गिटार, गिटार की तरफ, स्माइल्ड एट द गर्ल, लड़की की तरफ देख के मुस्कुराया, and last venture to say, venture का मतलब होता है डेयर टू से और साहस करना। उसने साहस करते हुए कहा, venture to say well I don't know, ठीक है मुझे नहीं पता। इट इज़ ब्यूटीफुल इंस्ट्रूमेंट, लेकिन ये एक सुंदर तुम्हारा जो साधन है बजाने का वो है, ब्यूटीफुल इंस्ट्रूमेंट है। व्हाट इज़ राइट आंसर, लेकिन सही जवाब क्या है? But she said that wasn't it. उसने जब सेकंड पासर बाई ने पूछा कि सही जवाब क्या है अगर मैंने जो जवाब दिया वो गलत है तो, बट उसने कहा दैट वाजंट इट, जो तुमने कहा है वो तो सही नहीं है।
एंड वेंट ऑन प्लेइंग, और बजाती रही अपने इंस्ट्रूमेंट को यानी कि गिटार को। Two passers by were greatly perplexed. Perplexed का मतलब होता है कंफ्यूज हो जाना। दोनों जो पासर बाय जो गुजरने वाले थे वहाँ से, वो दोनों बुरी, पूरी तरह से, ग्रेटली मतलब पूरी तरह से परप्लेक्स्ड, कंफ्यूज हो गए। ऑल नाइट लॉन्ग, पूरी रात, guitar music ran through their heads, जो गिटार का जो म्यूजिक था वो उनके दिमाग में चलता रहा, उनके सिर में यानी दिमाग में। And when they return the next day, जब वो दूसरे दिन वापस आए, it was perfectly obvious that they had both prepared their speeches. ये एक निश्चित था, परफेक्टली मतलब पूरी तरह से, ऑब्वियस निश्चित था कि उन लोगों ने, दे बोथ हैड, दोनों ने अपना जो स्पीच है, अपना जो भाषण है, जो भी जवाब देना था वो तैयार कर लिया था। प्रिपेयर मतलब तैयार कर लेना था, कर लिया था। आई वुड लव यू, मैं तुम्हें प्यार करूँगा, डिक्लेयर द फर्स्ट, पहले वाले ने कहा। किस कंडीशन में? Even if you could not play a note of music. Note का मतलब होता है एक सुर या ताल जो बजाते हैं वो। मैं तुम्हें प्यार करूँगा अगर तुम एक म्यूजिक का, संगीत का एक सुर भी नहीं बजा पाई तो भी। And I would love you swore the second, और दूसरे ने स्वोर, स्वेर, स्वेर का सेकंड फॉर्म है स्वोर, इसका मतलब होता है शपथ लेना या सौगंध लेना या कसम खाना। दूसरे वाले ने कसम खाई कि मैं तुम्हें प्यार करूँगा even if you do not own a guitar, यहाँ तक कि अगर तुम्हारे पास ये गिटार भी नहीं हुआ तो, ऑन मतलब होता है अपने पास होना, तुम्हारे पास ये गिटार भी नहीं हुई तो भी मैं तुम्हें प्रेम करूँगा। You don't understand replied the girl, तुम नहीं समझोगे, तुम नहीं समझे, रिप्लाइड द गर्ल, जवाब दिया लड़की ने। I am a musician, मैं एक संगीतकार हूँ, म्यूजिशियन हूँ। Which me do you love, तुम किससे, मेरे में से किससे प्रेम करते हो, कौन सी चीज़ है मेरे में जिससे प्रेम करते हो। If you do not care about my music at all, अगर तुम मेरे म्यूजिक की बिल्कुल भी परवाह नहीं करते हो तो, डू नॉट केयर अबाउट मतलब होता है बिल्कुल भी परवाह नहीं करना, अगर बिल्कुल भी परवाह नहीं है तो, एट ऑल मतलब पूरी तरह से। ओह आ, दे सेड, उन्होंने कहा, did we give you the wrong answer, क्या हमने तुम्हें गलत जवाब दिए। यस रिप्लाइड द गर्ल, लड़की ने कहा बिल्कुल सही, हाँ तुमने गलत जवाब दिए। Well what is the right answer, तो सही जवाब क्या है। You must love me all together, all together का मतलब होता है पूर्णतया, तुम्हें मेरे से प्यार करना चाहिए पूरी तरह से। जस्ट एज I am, जैसी मैं हूँ। ऑल माय गिफ्ट्स, मेरे सारे के सारे गिफ्ट्स के साथ। ऑल माय पोजेशंस, जो पोजेशन मतलब जो चीज़ें अपने पास होती है, उसके पास जो चीज़ें हैं, गिटार है, कुछ भी है, और उसके पास जो कला है, कैसी भी होने दो, उसमें तुम्हें जैसी हूँ वैसे ही प्रेम करना होगा। एवरीथिंग आई हैव बीन, जैसी मैं रह चुकी हूँ, आई हैव बीन मतलब रह चुकी हूँ।
एंड एवर शैल बी, और आगे कभी भी होंगी, फ्रॉम नाउ ऑन, आज से बाद में भी जैसे भी होंगी वैसे ही हालात में तुम्हें प्रेम करना होगा। बट दैट्स इम्पॉसिबल, लेकिन ये तो संभव नहीं है। इम्पॉसिबल असंभव। दे क्राइड आउट टुगेदर, दोनों ने एक साथ वो चिल्लाए, एक साथ चिल्लाए। यस एग्रीड द गर्ल, हाँ सहमत हुई लड़की इस बात से कि यस तुम, ये इम्पॉसिबल है तुम्हारे लिए। And chose a sad little tune to suit the occasion, और एक सैड ट्यून बजाने लगी जो कि उस वक्त के लिए, उस टाइम के लिए, उस अवसर पे सूट करती थी, एकदम सही बैठती थी, उचित ठहरती थी। तो इसमें क्वेश्चन बनेगा कि एक तो ये वाला कि किस तरह का टोन उसने बजाया जब दोनों, आ, दोनों ने कहा कि इम्पॉसिबल है, आपको ध्यान रखना होगा कि उन्होंने सैड टोन बजाया। दूसरा क्वेश्चन बनेगा कि कितने पासर बाय थे, तो आपको याद रखना है। अगला बन सकता है कि पहले वाले ने क्या चीज़ देखी, दूसरे वाले ने क्या, तो दूसरे वाला तो उस पर देखता है कि आपके पास उसके गिटार पे देखता है और पहले वाला उसके म्यूज़िक पे ध्यान नहीं देता है। ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी होगी इसमें। और बाकी इसके जो क्वेश्चन आंसर्स है वो हम नेक्स्ट वीडियो में कर लेंगे। तो thanks for watching, God bless you all, thank you, जय हिंद एंड जय भारत।